नमस्कार, आप सभी का स्वागत है न्यूज पीआर पर। आज 19 नवंबर है और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे देश दुनिया से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों की और उनमें छपी वैसी खबरों की जिनका सीधा संबंध आपकी और हमारी आम जिंदगी से है। सबसे पहली खबर हिंदुस्तान के राष्ट्रीय संस्करण से, इसमें दिया है, बच्चों को गलत इरादे से छूना भी पॉक्सो के तहत अपराध। सर्वोच्च अदालत ने यौन उत्पीड़न पर बम्बई हाई कोर्ट का आदेश पलटा। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को स्पष्ट किया कि बच्चों को गलत नीयत से छूना भी पॉक्सो कानून के तहत अपराध है। यौन हमले का सबसे महत्वपूर्ण कारक यौन मंशा है। बच्चों की त्वचा से त्वचा का संपर्क नहीं। बम्बई हाईकोर्ट ने एक विवादित फैसले में कहा था कि यदि आरोपी और पीड़िता के बीच त्वचा से त्वचा का सीधा संपर्क नहीं हुआ है तो पॉक्सो कानून के तहत अपराध नहीं बनेगा। यमुना को 2025 तक साफ कर कर खुद डुबकी लगाऊंगा, केजरीवाल ने कहा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गुरुवार को कहा कि फरवरी 2025 तक यमुना नदी की पूरी तरह साफ हो जाएगा और इसके, इसे लेकर छह बिंदुओं पर काम शुरू कर दिया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि यमुना नदी को साफ करके मैं खुद उसमें डुबकी लगाऊंगा और दिल्ली वाले भी स्नान कर सकेंगे। विपक्ष पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि बीते सत्तर सालों में यमुना को प्रदूषित किया गया है, उसे दो दिन में साफ नहीं किया जा सकता। दिल्ली के लोगों से मैंने 2019 के विधानसभा चुनाव में वादा किया कि अगले चुनाव तक यमुना को साफ कर दूंगा। मैं जो कहता हूं वह करके दिखाता हूं। फरार आर्थिक अपराधी देश लौट आए, इसके अलावा कोई विकल्प नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को कहा कि उनकी सरकार हाई प्रोफाइल फरार आर्थिक अपराधी को स्वदेश लाने के लिए सभी तरीकों का इस्तेमाल कर रही है। उनके सामने देश लौटने के अलावा और कोई विकल्प नहीं बचा है। सीबीएसई परीक्षा ऑफलाइन होगी। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को हाइब्रिड यानी कि ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से सीबीएसई सीआईएसई की बोर्ड परीक्षाएं कराने का निर्देश देने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने कहा कि परीक्षा प्रणाली से खिलवाड़ न किया जाए। अंतिम समय में बदलाव की मांग करने व परीक्षार्थियों में आस जगाने के प्रयास को हतोत्साहित करना चाहिए। सीबीएसई की पहले सत्र की परीक्षाएं 16 नवंबर से शुरू हो चुकी है और सीआईएसई की 22 नवंबर से शुरू होगी। इस स्तर पर प्रक्रिया में बाधा डालना उचित नहीं होगा। इंग्लैंड से पटना आया युवक निकला कोरोना संक्रमित। इंग्लैंड से पटना आया युवक कोरोना संक्रमित पाया गया। इससे स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप है। जिला प्रशासन को भी इसकी सूचना दी गई। उसका सैंपल लेकर अब वायरस के वेरिएंट का पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है। उसके सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग की जाएगी। उसका सैंपल विश्व स्वास्थ्य संगठन के माध्यम से भेजा जा रहा है। अस्पताल और स्वास्थ्य विभाग के विश्व सूत्रों ने बताया कि मोतिहारी निवासी युवक इंग्लैंड से पहले दिल्ली आया था। वहां प्रदूषण और फॉग के कारण उसकी तबीयत खराब हुई। उसके बाद वह पटना चला आया। यहां अपना इलाज कोरोना पारस कराने पारस अस्पताल पहुंचा है। झंझारपुर में एडीजे से थानेदार ने की एडीजे से थानेदार ने की हतापाई ता, तानी पिस्टल, एफआईआर दर्ज, दुर्व्यवहार करने वाले थानेदार और एसआई गिरफ्तार। झंझारपुर एडीजे अविनाश कुमार प्रथम के चैम्बर में गुरुवार को घोघरडीहा थानाध्यक्ष गोपाल कृष्ण और एएसआई अभिमन्यु कुमार शर्मा ने एडीजे पर हमला कर दिया। एडीजे के साथ हाथापाई की। हंगामे के बीच थानाध्यक्ष ने एडीजे पर पिस्टल तान दी। चैम्बर से शोर की आवाज आने के बाद कोर्ट परिसर में मौजूद अधिवक्ता और कर्मियों ने दौड़कर थानाध्यक्ष के हाथ से पिस्टल छीनी, तब जाकर स्थिति काबू में आई। शिकंजा, नीट सॉल्वर गैंग का सरगना पीके गिरफ्तार। सॉल्वरों के लिए जरिए नीट पास करवाने का सौदा करने वाले गैंग के सरगना पीके उर्फ प्रेम कुमार उर्फ नीलेश कुमार को पुलिस ने गुरुवार को गिरफ्तार कर लिया। उसके साथ उसका बहनोई रितेश भी दबोचा गया है। आरोपित रितेश पटना सचिवालय में लिपिक है। पुलिस ने दोनों को सारनाथ क्षेत्र में रिंग रोड पर बने फ्लाईओवर के पास से पकड़ा है। दोनों की गिरफ्तारी के कुछ घंटे ही पहले ही पुलिस आयुक्त सतीश गणेश ने पीके पर एक लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। किल्लत, बिहार को मिली सिर्फ इक्कीस फीसदी डीएपी खाद। रबी फसलों की बुआई के समय ही राज्य से डीएपी गायब। रबी फसलों की बुआई शुरू हो गई है। किसान डीएपी खाद यानी कि डाई अमोनिया फास्फेट के लिए भटक रहे हैं। ज्यादा दाम देने के बाद भी डीएपी नहीं मिल पा रही है। यह हाल तब है जब डीएपी की सबसे अधिक जरूरत है। ऐसे में किसान डीएपी के लिए मारामारी कर रहे हैं। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में फास्फोरिक एसिड महंगा होने के बाद कंपनियों ने डीएपी मांगना बंद करा कर दिया है और इसलिए यह किल्लत पैदा हो गई है। आवेदन के 11 साल बाद अब शुरू होगी होमगार्ड नियुक्ति प्रक्रिया। आवेदन के 11 साल बाद सूबे में होमगार्ड की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। इसके लिए होने वाली दौड़ व अन्य शारीरिक जांच में राज्य भर के लाखों अभ्यर्थी भाग लेंगे। पंचायत चुनाव के बाद प्रक्रिया शुरू होगी। पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को पत्र भेजकर एनरोलमेंट बनाने को कहा है। वर्ष 2011 में होमगार्ड में भर्ती के लिए अंतिम विज्ञापन प्रकाशित हुआ था और उसी आधार पर लाखों युवाओं ने आवेदन किया था।
तो ये तो तमाम अखबारों से आज की खबरें। आज के लिए बस इतना ही। और भी खबरों के लिए न्यूज़ पीआर के साथ आज दिन भर बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।